दूस्तो आप लोगों ने TV या फिर फिल्मों में जासू सुया सैनिको को अंधेरे में चीज़ों को देखने के लिए स्पेसल गॉगल का यूज करते हो तो जरूर देखा होगा जिसे नाइट विजन गॉगल कहते हैं और अंधेरे में वो चीज़ों को दिखा कि इस तरह पाते हैं तो आप इस वीडियो को आगे देखते रहिए क्योंकि आपको नाइट विजन गॉगल के बारे में सब कुछ पता चलेगा इस वीडियो के थूरू तो हेलो गाइज मैं हूँ अफटाब और आप देख रहे हैं टेकनिकल वो अफटाब तो ऐसे में आगे वड़ते हैं इस वीडियो में इस वीडियो में हम नाइट विजन गॉगल में कौन से टेकनोलजी यूज होती है उसके बारे में जानेंगे तो दोस्तो नाइट विजन के लिए दो टाइप्स की टेकनोलजी को यूज किया जाता है night vision गोगल के थुरू अंधेरे में चीज़ों को देखने के लिए सबसे पहली technology का नाम है image enhancement और second technology है thermal imaging तो दोस्तो इन दोनों technology के बारे में जानने सपहले हमको lights के बारे में कुछ बाते समझनी जरूरी है तो दोस्तो क्या आप जानते हैं कि सभी lights visible नहीं होती यह सच है जैसे कि infrared और ultraviolet lights जिने हम अपनी नगन आखों से नहीं देख सकते हैं जिस light को देखने के लिए हमें किसी special goggle का यूज करना होता है और जिस light को हम देख सकते हैं उसे visible light कहा जाता है तो दोस्तो यह तो बात थी light की अब हम उन दोनों technology के बारे में जानते हैं जिनके बेस पर night vision goggles अंधेरे में चीज़ों को दिखा पाते हैं तो दोस्तो अगर पहली technology की बात की जाते हैं इसका नाम है image enhancement तो दोस्तो बेसिकली इस technology में हलकी फुल की light के help से ही आपको अंधेरे में चीजों को दिखाने में यह technology आपकी मदद करती है जिससे कि अगर आपके phone के display में आपको ठीक से चीज़े दिखना ही रही है जिससे कि आपको चीज़े काफी हतक अच्छे से दिख जाती अंधेरे में जिससे कि आप समझ लेते हैं जान जाते हैं कि वहां आखिर अंधेरे में चल क्या रहा है और कौन सी चीज है और दोस्तों मज़े की बात यह है कि इस technology के help से अल्टा वालेट जैसे lights को भी बीना किसी परसानी कि आप अपने नगना आखों से भी देख सकते हैं तो आपने नोटिस किया होगा कि उसमें हमेसा green glonis रहती है तो दोस्तों ऐसा जानबुच की किया जाता है क्योंकि जब सामने से आ रही lights को capture किया जाता है और उसे amplified या फिर कहें उसकी lights को boost कर दिया जाता है तो इसे electronic information में बदल दिया जाता है जिससे कि image colorless यानि कि black and white हो जाती है तो ऐसे में image को black and white ना रखकर इसे colorful बनाने के लिए green color इसलिए select किया जाता है क्योंकि humans eye green color के तरफ ज़्यादा sensitive होते है और उनके लिए green color के image में objects को पहचारना easy होता है किसी भी black and white image के मुकाबले इसी वज़े से night vision वाली images में आपको हमेसा green colorless देखने को मिलती है तो दोस्तो इस technology के help से आप बहुत हलकी lighting condition वाले अंधेरे में तो चीजों को देख पाएंगे लेकिन तब क्या होगा जब आपको किसी गूब गने अंधेरे में चीजों को देख रहा होगा या फिर किसी ऐसे जगा को जहां पर lights बिलकुल भी available ही ना हो तो दोस्तो इसके लिए ही next technology को use किया जाता है और उस technology को thermal imaging या फिर कहे thermal vision कहा जाता है और दोस्तो ऐसे में इस technology में हम lights के help से नहीं बलकि object से थुरू निकलने वाले heat के मदसे अंधेरे में चीजों को देखते हैं क्योंकि सभी hot objects है human bodies वे infrared lights के form में heat को emit करती है ऐसे में thermal vision technology का use करते हुए night vision goggles infrared lights के help से object को देख पाती है ऐसे में thermal vision technology में light का कोई role नहीं होता है इसलिए इस technology को अंधेरे में लोगों को देखने या फिर उनका पता लगाने में काफी जादा यूज किया जाता है लेकिन दोस्तो प्रॉब्लम यह है कि इस technology में भी आप objects के color का पता नहीं लगा पाएंगे जैसे कि आप image enhancement technology में color का पता नहीं लगा पाते है night में उसी तरह इस technology में भी आप color को नहीं देख पाएंगे कि सामने अगर कोई इंसान है तो उसने किस color की jacket या फिर कपड़े पहने है इसका आप पता नहीं लगा पाएंगे लेकिन आप ये जरूर पता लगा सकते हैं कि सामने अगर कोई इंसान खड़ा है तो उसके हाथ में कुछ है या फिर नहीं क्योंकि इस technology में 0.1 degree के difference में भी आपको image में फर्क मालूम चल जाता है तो दोस्तो SME technology काफी जादा अच्छे साबीत होती है और useful होती है अंधेरे में चीजों को देखने के लिए लेकिन बहुत सारे night vision goggles इस technology पर based नहीं होते वह image enhancement ये technology को use करते हैं अंधेरे में चीजों को देखने के लिए वीडियो को like और share करके जाईएगा और हमारे चैनल को भी subscribe करना मत भूलेगा मैं आपको जल्दी है कौन new video मिलता हूँ तब तो के लिए goodbye and take care